तो हलो बच्चों कैसे हैं आप सब लोग स्वागा ठेकबा फिर से आप सभी लोगों का अच्छे वं संपूर्ण सिक्षा देने के एक मातरिस्थान अभिपसा एजुकेस्टन फॉर एक्सेलिन के इस ओनलाइन क्लासेस पर तो बच्चों जैसे कि आप सभी लोगों को पता है ह अध्याय आठ बैंकिंग एवं कराधन को इस टार्ट कर ली थे पार नमबर वन को अबने क्या क्या बात कि हो थे हमने बेसिक कॉंसेटर को समझा था और सांसी साथ हमने एक नमबर वाले प्रस्णों की भी तयारी कर ली है आज किस क्लास में आपको पार्ट नमबर टू में पांच नमबर वाले प्रस्णा जोकि बड़े प्रस्ण होने वाले व्या ख्यात्मा क्या प्रस्ण नहों क्या है इसके बारे में हम पढ़ने वाले हैं तो बिलकुल पेन और कॉपी लेकर बढ़़ जाना है और आज कि किस क्लास को मीश्टाइट करने गए तो हमारा जो मिसन नम्मर वाले कोश्चन के बारे में डिसक्रस्टन करने वाले हैं आज किस कलास में पार्ट टू में हम आवर्ति खाता और सावधी खाता से सम्मंधित जितने भी इंपॉर्टन कोश्चन बनते हैं जितने भी टाइप सब कोश्चन बनते हैं इसके बारे में डिसक्रस्टन करने वाले नेक्स्ट कलास में आयकर की गनाना करना सिखने वाले थीक है बच्चो तो इस तरह से दो पाच्ट में πॉर्बशन के बारे में पढ़ाने वाला हूं इतिने ही प्रसने को आपको अच्छे से तयारी करना है कि यही प्रसपने में देखे लिए के मिलेगा लेकिन अगर रहेँ सिख लिए तो बिलकुल आपके पांच में प्ांच अंग पूरे मिलने वाला है विर्कुल चलिये सोह तो ड्याटक्ली मैं क्वेक्श्टर अने आपको दो सुत्र के बारे में बताना चाहूंगा दो सुत्रों से आउगजात करना चाहूंगा जो आगे की प्रस्टों को सॉल करने के लिए हमारी बहुंच ज़दा हैल्प करने वाली बिल्कुल आचा देखो कि चलो देखो तो पहला नंबर डालो हेडिंग पहला नंबर डालो यहां पर हेडिंग देखो जब भी बात आएगी कि आवर्ती खाता में आपको करना है ब्याज की गर्णा तो आवर्ती खाता में ब्याज की गर्णा करने से जम्मंदित मैं यहां पर एक फॉर्मूला लिखने जा रहा हूं और देखो यहाँ पर मंने करनाउं तुंच भाषब यह किस लिए है आवरती जमॉक हाता में आछकी कवेदा क content किलिए हमारा यह सूतर होने वाला ब्याज भाबर यह ऑता है पी इंटू आर डिवाइड में आता है यह यह ब्रेकेट फिर अंदर में आता है एंपलस वर्ण और डिवाइड में आता है हमारा टू ब्रेकेट तो कर दो को लोज ठीक अब तो आवर्तीक हाता में ब्यास की गड़ना करने से समझेट यह फॉर्मूला आपको याद रखना ब्यास बराबर पी इंटु आड़ डिवाइ डिंगे ने चन्क आपका और तो फी बराबर पी क्या है यहां पर आपका है मूल क्या बच्या मूलधन लिख पर मूल थान इता सब्पतर भी का आप enjoy का है आर सब्सक्राइब को ह। तो या रहा है आपका रम वांप करेये आफ वहर महीन जम्हा करते हैं तो यह क्या हो जाना और किस्टों की सάνख्या बिल्कुल जवाब मासिक किस्टों की संख्या हमने थीनों चीजों को समझ लिया अर को समझ लिया और ए रिखट लिए ठीक है चलिए यह होगे हमारा ब्यास किसके लिए आवर्ति खाता से संबंदित जब हम ब्यास की गड़ना करेंगे तो इसी सुत्र का उप्योग करने वाले बिल्कुसर दूसरा नंबर अब हेरिं डालो दूसरा नंबर लिखो यहां पर देखो मैं लिखने जा रहा हूं दूसरा न बराबर यह निकलता है पी फिर लगाते हैं बड़ा सा ब्रेकेट फिर होता है यह वन प्लस आर डिवाइड़ बाई यह होता है हंड्रेट और पावर में जाता है एन क्या जाता है तो सावधी जम्मा खाता से संबंदित जब आपको मिस्त्रधन निकालना रहेगा तो हम इस फॉर्मूले का यूज़ करने वाले हैं सर यहां पर यहां पर यहां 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 लिखते हैं यहां पी बराबर पी क्या है तो यहां पर भी क्या होगा पी बराबर यह मुल्धन ही होने वाला है प्रिंसपाल होने वाला है तो आर आपका है रेट आफ इंट्रेस जाने की यह गुअ अब यहाँ पर ये एनिस बराबर हम लेंगे यहां पर समय बिलकुल बच्चों यह zen रखेंगे न कि महुत इस ब Susаж संखिया म ISO की संखिया कि संगे आवर्थी खाटामे और समार अब फिंगे किसमें हम जब सावधी जमाघ खाटा में जब मिस्र धन लिकाल रहे होंगे तब तो यह दो फॉर्मूला बिल्कुल आपके कॉपी पर लिखा गया होगा यह मान कर चलूँगा अब इसी से सम्मंधित हम करने वाले प्रस्थनों को सौलवर चलिए अब हम बढ़ते हैं अपने कुश्चन की और यह रहा आपका अगला कुश् दम नहीं कुछ भी दम नहीं है कुश्चन में कच्छा चट्वी का सवार है यह क्या पोलना देखो वसिम नाम के कोई व्यक्ति था जिन्होंने पंजाब नेशनल बैंक में 200 रुपए प्रती महा की दर से पांच वर्स के लिए आवर्ती जमा खाता खोला बिल्कुछ तर यह कतने वर्स के लिए जमा करेगा और कितना दीआ गया भाज वो क्या करेगा हर महिन जमा करेगा तो वह भी पैसा से मिलेगा और 37 साथ उनको बियाज मिलिए तो में अब निकालना एवर्तिखहाटर से संबंदी Rain करने सबस्थपहरें की घम मारथ कि अब इस और किस ऑपन कि यहां निकालने वाले हैं ब्यास समझ很 प्यास हल दको यहां पर हमें क्या क्या दिया हुवा था तो यहां करक echo मूल धन ब्राबर मूल यहां मुल्धन पी बराबर मुल्धन पी बराबर क्या दिया हुआ है तो हमें दिया हुआ 200 रुपए से बिल्कु सही जवाब 200 रुपए हो सुका ठीक है चलो समय दिया गे था और समय हम किसमे लेंगे मासिक किस्तो की संख्या मासिक किस्तो की संख्या तो यहां पर लिखो मासिक किस्तो की संख्या मासिक किस्तो की संख्या देखो वसिम नाम का जो व्यक्ति था वो हर महिना कितना कितना रुपए जमा कर रहा है कितने साल के लिए पांस साल के लिए और एक साल में पारा महीने हो जाएंगे बारा पंचे यह हो जाएगा सर साथ कितने साथ महिनों तक जम्हां किया जाएगा मासिक तो की संक्हयं कितनी हो जाएगी साट हो जाएंगी न लिए दर लृष्ट की संनख्यं को तो ब्याज आई बराबर ब्याज आई बराबर आई इंट्रेस्ट ठीक है आई बराबर यह कैसे निकलता है अभी मनें इसके फॉर्मूला बता था पी इंटू आड़ डिवाइड़ बाई हंड्रेट फिर आता है वन अपॉन टुएलव बड़ा ब्रेकेट में क्या आता है यह इन एन प्लस फिर प्रेकेट क्लोस रहाप लगा था फील यहाँ पर बड़ा वाला ब्रेकेट भी खुलास हो चुका यहां वह में पी कमान मालूम है और एन कमान मालूम है सभी कमान चिपका देंगे कैलकुलेट कर देंगे और वही हमारा उत्तर हो जागा बिल्कुल सचलिए अब हम बढ़ते हैं नेक्स स्लाइट में और यहां पर इसको सौल करके दिखाता हूं आपको बिल्कुल आज़ा देखो देखो आई बडराबर आई बराबर देखो हमें P कमान मालूम है पी कमान सेमने कारिक हुआ 200 दोस्तों चिपको यहां पर मैंने दोस्तों चिपका दिया इन्टू पिर पर भ你好 दिखराए है यह रखो बटए में था कि दो तो इन टो फिर क्या था मैंने लिखा बड़ा फिर अर हमने निकाला हुआ तो यह साथ गुड़न में क्या है देखो गुड़न में कौई कई क्ञें तो budicon जाएगा 61 बटे में क्या था दो था दो को चिपका है पर दो कुछ चिपका दिया चलो इसको आगे हल करतें देखो तो आई बराबर क्या हो जागा देखो यह दो जीरो से यह दो जीरो कैंसल हो चुका यहां से सब्सक्राइब करेंगे तो ब्याज आई बराबर हमें मिल चुका बच्चो अठारा सो तीस रुपर मिल चुका यह क्या है व्याज हमारा फाइनल एंसर नहीं है हमारा फाइनल एंसर Hoилась निकालना क्या है कि वेंक द्वारा पांस साल बाद मृसिम को कितनी धं रासी वापस किये जाएगी अब इसको हम कैसे निकाइगे दो यहां पर हम निखेंगे अतह पांच वर्स पश्चात पश्चात वसिम को वसिम को मिलने वाली धनरासी बराबर देखो तो बच्चो जो वसिम नाम का व्रक्ती है वो पुरा साथ महनों तक दो-दो सरुपे जम्म किया है तो वह सभिमिले है और शांत जाद उनको उनका व्यार्ज भी मिले है तो दो-दो-गृत harin के लिए साथ महिनों तक जम्म किया थो यह पाइस अभी मिलेगा और उसमें जुड़कर उनका ब्याज मिलेगा तो उनका ब्याज कितने रुपए 1830 रुपए तो यहां पर मैंने रख दिया 1830 बोलो यहां तक कहानी करेंगे तब फिर क्या करेंगे हम जब गुड़ा करेंगे 200 का 60 से तो हमें मिलेगा यह 12,000 तो यह हुचु का 12,000 प्लस करेंगे 1830 रुपए को चलो मैंने प्लस कर दिया तो दोनों को जोड़ेंगे तो यह हो जाएगा हम ब्याज की गड़ना करते हैं आई होप यह कोश्चन आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा तो चलिए अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेस्चन की और देखो तो पदमनी नाम की कोई लड़की रही होगी पदमनी नहीं जिला सहकारी बैंक में 100 रुपए प् हमें ब्याज दे दिया गया है ब्याज नहीं निकालना है ब्याज हमें दे दिया गया हमें पूछा कि आ गया है ब्याज के दर कितने प्रतिसत वार्सी को गई हमें यहां पर निकालना है दर को रेट आफ इंट्रेस्ट को निकालना है जबकि हमें ब्याज का मान दे दिया ग मुलधन फ BLR चाल डिया है सो रुपए प्रती महां जम्म किया जाता है तो सौ रुपए हो चुका हमारा रोहां ठीक है हमें हमें δिया गया 10 वर्स अब यहां पर मासिक किस्तों की चímकित कि ना लोफ सबम कसा दों नहीं हो जाएग़ मासिक किस्तों की संख्यां जिसले कि मासी के किस्तों की संख्या एन बराबर एन बराबर क्या हो जाएगा दस का हम गुड़ा करेंगे किस्से का बारा साथ करेंगे तो हमें मिल जाएगा 120 क्या मिल चुका 120 मिल चुका हमें यहां पर दिया गया था ब्याज तो ब्याज बराबर देखो को ब्याजस जिसे हम गय से प्रदस्शित exemplo poking प्र facebook और दी से प्रदसित करते हुड अ draußen बडाबर हमने crooked 1025 आप दीए अ दी आटा ना कुंण गया जो इसे पहले वालोव लगानीं प्रहुरब्षो बड़ाबर अतह विद बड़ाबर लीज आई बड़ाबर देखो हमारा फ़र्मुला क्या होता है पी इन्टू आर डिवाइड़ बाई ये होता है फिर आता है करूं सबढू कलते लिगते है इन फिर आता है निचे में तू हमें यहां पर नीचे में अंहीं कर दर तरकामान नीकाल नीकालागा तो यहां पर मीचलत हूँ रबराबर टो豉ष्टर मन, अभिल्कूल आपकी अच्छा सख्लियर रहा बिल्कूल क्लियर है देख्यों आइक कर्मान मालुम है पी कर्मान मालुम है अरकर वाण में इज्ली निकालएगा से व्चिंग कर दो बिद्फको तो आए बराबर हमें आई कर्मान मालूम है व्यार्ण आनिके न्हीं दूंट 252 चपकाओ चपकाओ यह हो जाएगा 3025 बराबर तीन हजार पच्छीज बराबर देखो पी कमान पी कमान क्या है 100 सो चपकाओ आर कमान निकालना तो आरा हो जागा बटरे में क्या जाएगा 100 फिर गुड़ा में था एक बटा बारा एक बटा बारा लिको यहां पर फिर कि एक सो फिकेस बटे में आ जागा यह को करते दो है दखो यह सो नी पड़ गया तर फिर यह निपर जागा पांच बार में क्या बचचु कहां हमें यह मिला कहां पर तो यह जागा 3025 बराबर आर बचा हुआ और इसके सांथ गुड़ा में प्या-क्या बचा हुआए 5 बच हुआ हमें निकालना है आर कमान तो आरको मैंने यहीं पर लिखा आर के साथ जो भी गुड़ा में है वो 30025 के बत्रे में आजाएगा भाग में आ जायगा भाग में आजाएगा भाग मिला इसको तो यह हुजा गातीन गुणा एक सविक किस अबिल जहां तक कहानी के लिए यह तीन क्यों कहा होगा यह पांच होगा यह फांच होगा यहाफ फैसंक को लेंगे हम लगाना पड़ेगा पदे तो यह पर इसको ग्यारा से निए टिक है तो आर बराबर हमें फाइनल मिला हुआ है प्रतिसाद देखो यहां पर आपको काटाने नहीं आएगा तो बिल्कुल आपको क्या करने भाग देख देख लिना करने मुझे पर आपको भी कटाना सिखना पड़ेगा कटाने नहीं आ रहा है तो आपको भाग देना पड़ेगा सबसे पहले आप 3025 को पाँस से भाग देदोगे उसके बाद जो भी मिलेगा उसको आप 119 को भाग देदोगे तो आपको आर बराबर मिल जाएगा पांस प्रति कि दर अरब बराबर पांच प्रतिसत वार्सिक है यह हमारा final एंसर जो आपको पांच में 5 अंग दिलाने वाले most important question आयए तो हमने ब्याच के गड़ना करना खी के लिए और हमने दर निकालना भी सिख लिए बहुते इंपॉर्टेंट कुष्टन था फाइप स्टा लगा कि इसको रखना चालिए अब हम बढ़ना चाहेंगे अपने लेक्ष्ट कुष्टन की और यह रहा हमारा अगला कुष्टन आपके इसकी निंपर देख लिए आजाओं बिल्कुल चलो तो राम नाम का कोई व्यक्ति था राम ने बैंक में सावधी जमा अब बोल दिया गया सावधी जमा धान रखना अभी तक अपने दो जो प्रस्ण के थे वह आवरती जमा खाते से संबंदी था अब जो प्रस्ण कर रहे हैं वह सावधी जमा से संबंदी था ठीक है तो राम न ठीक है फिर हमें पूछा गया है कि जदी ब्यास की जो गढ़ना है वह च्छा माही सही उजित कि जाती है च्छा माही और मैंने आपको पहले ही क्लास में प्राप्त होगी तो हम यहां पर क्या निकालेंगे मिस्त रदल कि अलगे दल रिखो यहां पर हमिहें चलो है यहां पर कर दो 40,000 प्रिपरação फिर दीएक है समय क्या प्रिया वैडत सब्सक्राइब साथ दिया गया समय तो समय एन बराबर यहां पर मास्तिक कि संख्धाइए नहीं लिखना मैं बार्वर बोलता हूं आवर्ती जम्हाः खाते में आपको मास्तिक किस्टों कि जम्हा करना क्योंकि हर महढ़ने जम्हां करते यहां पर 16 ऐख मुस्त cafes को एक निस्चित-स समय के लिए जमाक किया जाता है तो यहां पर समय बराबर क्या हो जाएगा एक वर्स क्या हो चुका यह वजिगा सर्एक वर्स बirkों फिर यहां पर दर बोला गयता दस पृतिसाव का हुआ नहीं क्या यह रहा क्या हो यह elk taxpayer ड़ल बराबर क्या हो चीha ऎ zweci अब यहां पर most important line लिग दी गई यह क्या कि यदि ब्यास की जो गटना है वह च्छा माही सही जीत जाती है यानि कि हर च्छा महीने में ब्यास की गड़ना की जाती है तो इस केस में अब करते हो क्या हो अब समय को कर देते हो डबल तो यह हो जाएगा दो च्हा माही आपको लि कि कहानी के लिए रहे का बिलकुस रच्छे से क्लिकान अब हम निकालते हैं मिस्स रधन अ को पछे मिस्त मेराबर अब मेस्त रधन को मिस्त रधर अबराबर हमारा क्या होता है यह होता है यह कि फिर्स काचप का आज वह हां देखर नेक्सट्राइब करें चाहीं भिटाए निर्टाइन इसंट धिल्ग सप्रक्षब सब्सक्राइब और न अब यहां पर यहां पर रहाँ मान क्या रखेंगे तो आपर गलती सभी आपको तो यहां पर समय बराबर एक वर से कोई नहीं बोलेगा हम चाह माही गणना कर रहे हैं तो एक साल में कितने चाह माही दो तो यहां पर एन की जगह आपको चिपकाना दो चिपकाना दो बिल्कुल सर्थ तो चालीस अजार देखो आगे इसको में हलकाना जा रहाँ चालीस यजार तो यह उन प्लिफ देखो यहां पर पांच अपर बताद क्या हो चुका एक बटा बीस हो चुका घात में लगाएंगे दो सर बिल्कुल लगा दिये देखो अब यह क्या हो जाएगा तो 40,000 को भी चेंज ने किया है इंटर घात में मतलब की 21 2-20 का मम लगाने 2 बार कर रहेंगे गुडा सीरा ध्कुणल 1021 क्या मिल चुका चार सवक सा जुका तो है 601 का सो से तो यह जाएगा चमवाली सजर एक सहमें मिल जाएगा tops 45000 एक सो रूपअ हमें मिल जाएगा यह है हमारा मिस्ट्रधन का मान क्या निकालना बच्चों में मिस भर निकालना था घर्ण अनिकार देखो अब हमारा यह फाइनल ही सव क्या है Él Connect सजार एक स्रूप हमारा फाइनल एंसर हो जाएगा अब लिखेंगे कैसे देखो यहां पर पुछा गया था तो परिपक्वता की पस्षाथ राम को कितनी धनरासी प्राप्त हो गई तो जैसे तक पुछा है उससे के पस्षाथ कौन था राम था राम को राम को चमवाली सजार एक सब रुपए रासी प्राप्त होगी रासी प्राप्त होगी यह हो जाएगा हमारा फाइनल एंसर जो आपको पांच में पांच अंग दिलाने वाली है और यह को सरी पुछा गये था तो आपको पांच अंग मिलने से कोई भी नहीं रोग सकता है पांच नंबर आपको दिलाने वाली है तो हमने सावधी जम्हा खाते से समधित एक प्रश्ण को कर लिया नेक्स्ट को बढ़ते हैं और अगला जमारा कुश्ण दिया गए इसको चले परते प्रश्ण कर मांग सावधी जम्हा के रूप में क्या सावधी जम्हा के रूप में एक मुस्त 20,000 रूपए एक वर्स के लिए 16 प्रतिसत वार्सिक ब्याज की दर्से जम्हा करता है यहां तक कि कहाने के लिए फिर आगे बोला गया है यदि ब्याज तीमाही संयोजित होता है तो परिपक्वता इसको भी स्टॉल करने में आजा विल्कुल टाइवेंश निगरेंगे देखो यहां पर सबसे पहले मैंने लिखा हाल देखो अब जो जो हमें दिया गया उसको हम जमा कर लिखना चाहते हैं देखो तो यहां पर यह हो जायागा दिया है चलिए बताएं क्या कि हमें यहां पर पहरत ना तो सबसे पहले मुझे दिख रहा यहां पर मुंधन किया दिख रहे सर मुझ एक आह। मुंधन पी बराबर एक मुझक त ρांट जमक के गराइशसे कितनी है 20 जार रुका य proudly होचुका 20 हजार रुपा धिर सब्कूर हम तक कहानी कहां के लिए फिर हम समय कंप ना समय कमान हो जाएगा तो समय एन बराबर समय एन बराबर क्या होजा गए एक वर्स हो हो चुका क्या हो चुका एक वरस हो चुका बिल्कुछ नहां गरपिंपर्वरीन गॉन फिर हम्मने देब करूसर drives जब सावधी घ्मांह खाते में जब Garna तीमाही करेंगे तो आप तिमाही कैसे निकालेंगे अब देखो तो हम क्या करेंगे दर को चार से कर देंगे भाग तो सोला को मैं चार से भाग करूंगा तो हमें मिल जाएगा चार परतिसाथ तिमाही क्या मिल चुका बच्चो चार परतिसाथ हमें मिल चुका तिमाही बोलो यहां तक की कहानी के सब्सक्तोचत नौ कर official के है ऑभी तक हमने कुछ भी निकिया है जो दिया था उसी बात काना अच्छे से नो ढल डावन कर ल政ант कर लींगे आ जाओ अब हमें यहाँ पर निकालना है क्या मिस्त रधन बिल्कुल बिल्कुल हम यहाँ पर मिस्त रधन निकालने वाला है तो मिस्त रधन बराबर क्या होता है यह होता है पैफिर यह में जाता है क्या एन जाता है हमेंप अमालूम मालूम है एक सेचन जो एक्ष्ट्रा पेस्टर वोग इसको मांद बढ़ाई उसकल कॉम देखो देखो तो यह तो यह अगर ऑप कर दो तो में सब्सक्राइब बराबर पी कहिं मा लूम हैma मालूम है ओन हुआ गशार में पर यहां गशार जाओं यहां पर इसको के पर स्टार यहां इसको नवे तो चार एकम चार इसको निप्टा दोगे तो यह कुझा करेंगे एक से तो फिर हम जोड़ेंगे एक पर फिर हम जोड़ेंगे एक पे तो यह हुझा सब्सक्राइब करेंगे चार बर गुड़ा अधार के साथ ही तो 26 गुड़ा यह हुझा कर दिया चार बर मैंने कर दिया चबीस बटा पच्चिस का चार बर कर दी हमने गुड़ा बोलेया अब देखो यहां पर आपको खुंग नहीं सहर sebenernा व्हेँ सब्सक्राइब यहां पर आजुका ठीक है चलो एक बार और निप्टा सकता हूं तो पच्छी से कम पच्छी सको निप्रा दूंगा तो 25 तीया हुजाए गए 75 भी पांच बचा हुआ है सब्सक्राइब करेंगे तो यह हो जाएगा जागा 25 बचा है दोनों को गुड़ा करेंगे तो यह होता तो आप 635 से भाग दोगे तो मैं इतनी उम्मिद आपको लोगों से करके चलूंगा कि यह तिना गुड़ा भाग आपको आता ही होगा मैं क्या करूंगा मैं यहां पर यहां पर क्या आएगा 23,397.17 रुपए आने वाला है जब इसको आप कैल्कुलेट करोगे अच्छे से सौल करोगे बच्चों इसमें टाइम ले सकता है मैं मानता हूं टाइम लगेगा इसलिए मैं टाइम के बचाने के लिए आपको इसको होमवर्क दे रहा हो इसको आपको खुद करना पड़ेग उपर वाले को पहले सौल करोगे उसको आप 635 भाग दोगे तो हमें क्या मिलेगा 23,397.1 रुपए हमारा यह फाइनल एंसर हो जाएगा पूछा क्या आगे था परिपक्वता के पस्चाथ किसन को कितनी धनरासी प्राप्त होगी तो इतनी धनरासी प्राप्त होने वाली है अब इस बात को हम यहां पर लिखना चाहें बिल्कुश लिख दिने आदाओ देखो यह क्या होजागा अतहां परिपक्वता के पस्चाथ परी पक्वता के पस्चाथ उस्वेक्ति के नाम कहा था किसन किसन को कितना रुपए है 23,397 रुपए की रासी प्राप्त होगी की रासी प्राप्त होगी अगर मैं आप लोगों सो यहां पर पुछलू कि किसन को कितना रुपए ब्याज मिले है तो आप कैसे निकालोगे भीया एक साथ उन्होंने 20,000 रुपए जमा किया हुओ था उनको लास्ट में मिला कितना है 23,397 रुपए तो आप क्या करोगे इसमें आप 20,000 को घटा दोगे तो आपको मिल जाएगा यहां पर 20,000 को इससे घटा दोगे 23,397 से तो आपको मिल जाएगा 3,397 रुपए उनको व्याज दिया जाएगा बैंक कि द्वारा किनको तिसन को तो इस तरह से बच्चों आज किस क्लास को यहीं पर खतम करना चाहिए टोटल मैंने आपको चार क्वेस्टन करा दिये हैं जो कि पांच नंबर के लिए पूछे जाने के चांसे बंदते हैं बस इतने ही प्रस्टन को आपको अच्छे से करना था इसके बाद जितने भी आपको प्रस्टन दिये जाएंग उसको आप इसली कर सकते हो इसका एक और जहां पर हम करने वाले हैं आयकर की गढ़ना मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक रहने वाला आयकर की गढ़ना करना मातर एक ही क्वेश्टन आपको बताने वाला हूं एक सारे बेसिक उसके बाद बस आपके डेटा को बदला जाएगा और को पॉर्मेट जो हल करने का तरीक करेगा वह सेम टू सेम रहने वाला है तो हम पूरे को बिल्कुल सॉल नहीं करने वाले एक क्वेश्टन बताऊंगा मैं आयकर की गढ़ना करने से संबंदित वह पूरे क्वेश्टन को आपको सॉल करके दिखा देगा ठीक है तो बच्चों अगर वीडियो अच्छा लगा ह होगा तो बिल्कुल कमेंट करना लाइक करना और दोस्तों तक सेयर करना है मैं मिलूंगा अपने नेक्स्ट क्लास में तब तक के लिए थाएंक्यू वेरी माच